हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सबी लोग, स्वागत है आपका आपके चैनल हमकोजी में तो जो बच्चे हैं, हाई स्कूल पास, आई टेई पास और डिपलोमा होल्डर्स बच्चों वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है आपसे या अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं, तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे सारे वीडियो को बहुत ध्यान से पूरा देखा करिए, बिना स्क्रिप किये हुए क्योंकि मैं बहुत डिटेल में सारी वीडियो लेकर कर आता हूँ आप लोगों के लिए उसके बाद भी अगर आपके मन में कोई डाउट आता है, तो मेरे इस चैनल पे दिखाए गए वाटसअप ग्रूप को आप जॉइन कर लिजे, एक मैसेज कर दीजे अपने नाम से, मैं आपको इस चैनल के वाटसअप ग्रूप में अड़ कर लूँगा और एनी टाइप अप क्वेश्चन जो आपके मन में आ रहा है, आने वाली कमपनी इसकी डिटेल को ले करके या किसी भी प्रकार का क्वेश्चन जॉब को ले करके, तो आम उससे उसमें पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी मदद करने की खुशिश करूँगा तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कौन सी कमपनी आ रही है, सेलरी का पैकेज क्या है, एज का ग्रूप क्या है, और कमपनी के दौरा आपको कौन कौन सी फैसलिटीस दी जाने वाली है, और साथ ही जानेंगे जॉब लोकेशन क्या है, तो बच्चों वीडियो इंडिया लिम्टेड भारत में एलेक्ट्रोनिक मैनिफेक्टिरिंग सर्विसिंग की छेत्र में सबसे आगे है, और 1993 में स्थापित और 1994 में रंगीन टेलिविजन का इस कमपनी में शुरुआत करी थी, दिक्सन ने अब एलेक्ट्रोनिक के विभिन उपकंडों में अपने परिचारेंड का विस्तार किया है, एक सोदेशी कमपनी के रूप में डिक्सन टेक्नलोजी दुनिया भर के ग्राहगों को और भक्ता ठिकाओ वस्तुएं घरेलू उपकरण, प्रकाश फ्वश्था, मोबाइल फोन, सुरुक्चा उपकरणों में डिजाइन के इंद्रित सम परदान करती है, मोबाइल फोन और एलेडी टीवी के पैनल्स भी ये कमपनी बनाती है, तो देखा आपने के डिक्सन कमपनी में किस तरीके की वेकेंसे निकली हुई है, यहाँ पर जो आपकी पोस्ट होगी वो होगी ट्रेनी की, जॉब लोकेशन और आपकी नुएडा उत अगर यहाँ पर काम करेंगे तो उनका सेलरी का पैकेश होगा 11,584 रुपए, आइटे ये पास बच्चों का होगा सेलेक्शन तो 11,984 रुपए के सलरी बनेगी और डिप्लोमा हुल्डर्स जो बच्चे होंगे उनके लिए 13,284 रुपए का सलरी का पैकेश इनके पास है, उसके लाबा कुछ एक्स्ट्रा भी ये लोग दे रहे हैं, देख लेते हैं, तीन हजार रुपए क्वाटरली एवार्ड मिलेगा प्लस ओवर टाइम भी आपको यहाँ पर दिया जाएगा, एज का बांडेशन इनके साथ में है, 18 से 27 परश के बच्चे की रिक्वार्मेंट है और 26 वर्ष 11 महने तक के बच्चे यहां पर लिये जाएंगे, सेलेक्शन प्रोसेस होगा, पहले आपका रिटेंट टेस्ट होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, और कैंपस इंटरव्यू डिटेल आप लोग देख लिजिए, डेट है 28 दिसंबर 2022 औ और वेनी जो होगा शार्ष की और दोगे प्रिशिक संस्तान सिगरॉली, इस वेकेंसी की रिकार्डिंग एक इनफॉर्मिशन मेरे पास और है, वो भी आए देख लेते हैं, यह फुल डिटेल इस कैंपस सेलेक्शन के बारे में यहां दी गई है, इसमें लिखाया है, कैंप आइटी और डिप्लोमा बच्चों की रिक्वार्मेंट करी गई है, एज इन्होंने बता दिया है, 18-27, 26 वर्ष, 11 महिने का डिटेल उन्होंने यहां पर दे दिया है, सेलरी का पैकेज मैंने आपको बता दिया है, उसके अलावा कुछ डिटेल और यहां पर दी गई है, यह पासपोर्ट साइस के आपको फोटो की आवश्चक्ता होगी, जब आप यहां पर इंट्रव्यू देने जाएंगे, और यहां पर कंपनी का एड्रेस इन्होंने दिया है, Dixon Technologies India Limited, Plot No. 6, Sector 90, Greater Noida में इनकी लोकेशन है, और more information के लिए इन्होंने यहां पर डिटेल दे रखी रेस्टेशन का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस पर जाकर के आप क्लिक करेंगे, तो सीधे वेब साइट पर पहुँच जाएंगे, और वहां पर आपको अपना रेस्टेशन का काम पूरा करना होगा, तो आईए चल दे काप्यूटर की स्क्र आपको यहां पर भरनी है, यह एक डमी डिटेल है, इसका किसी भी परसन से कोई भी सम्मद नहीं है, उसके बाद यहां पर आपका जेंडर डिटेल भर रा जाएगा, और वर्ग श्रणी सामान SC, ST, OBC, धर्म सम्मदाय यहां पर आपको भरना होगा, अल्प संक्र सम्मदाय स करना, वह चीज आपको यहां पर भरनी होगी, इसका next का बटन हम लोग यहां से द्वाएंगे, next का बटन द्माने के बाद आप next page पे पहुंच जाएगे, अब यहां पर आपको होगी यहां पर पूझा का रोल नंबर आपको यहां पर अपना रोल नंबर भर देना है देन उसके बाद आपको यहां से भरना है SCVT या NCVT अपने trade का नाम आपको यहां पर भर देना है उसके बाद ITI में प्रवेश का वर्ष आप क्या था वो आपको यहां पर भर देना है और ITI के अत्रिक अन शेक्षे की योगता हैं क्या आपके पास हैं वो आप यहां पर भर सकते हैं नेक्स पे क्लिक करेंगे उसके बाद ITI की डिटेल यहां पर आप से पुछी जारी है उसके बाद शाज की ITI का जिला जहां से आपने पढ़ाए करी हो देन उसके बाद लास्ट में आपको यहां से समिट कर देना है तो बच्चों डिक्सन कंपनी में होने वाले प्लेसमेंट की पूरी की पूरी जानकारी मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दी है तो बच्चों I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा क्योंकि मैंने इस वीडियो के माध्यम से होने वाले प्लेसमेंट की पूरी की पूरी जानकारी झाल झाल